नमश्कार आप सभी का स्वागत है विन्द भारत में मैं हूँ आपके साथ साक्षी गुपता ये बढ़ते हैं कुछ खास ख़बरों के साथ मध्य प्रदेश इन दोनों विकास के पत पर तीजी से आगे बढ़ रहा है सभी जिलों में इसके कार्य देखने को मिल रहे हैं इसी कड़ी में रिवा जिले के लोगों को भी काफी सारी सौगात दिवाली से पहले मिलने वाली है जिन में से एक एरपोर्ट का उदघातन भी शामिल है जो की प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी द्वारा 21 अक्टूबर को वर्चूल किया जाएगा इसके लिए तैयारी लगभग पूरी हो चुकी है वरिष्ट अधिकारियों द्वारा लगातार कारियों की समीक्षा भी की जा रही है सुरक्षा की द्रिष्टी से कड़े इंतजाम किये गए है वहीं 23 अक्टूबर को जिले में रीजन इंडस्ट्री कनफलिक्ट का आयोजन किया जाएगा जिसमें बड़ी बड़ी कमपनिया निवेश करेगी इससे रोजगार के नए अफसर युवाओं को मिलेंगे जिससे बेरोजगारी दूर होगी बता दें की इससे पहले भी इस तरह के आयोजन अन्य जिलों में किया जा चुके है इस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव बतौर मुख्य अतिथी शिर्कत करेंगे उनके अलावा कैबिनेट के कुछ मंत्री भी इस इवेंट में हिस्सा लेने वाले हैं इसलिए 23 अक्टूबर का दिन रीवा के लोगों के लिए काफी बढ़ा होने वाला है इसकी जानकारी कलेक्टर प्रतिभा पाल ने दी है उन्होंने बताया कि इस कॉंक्लेव में तीन बिंदूओं पर मेंन फोकस किया जा रहा है जिन में पहले निवेश और ओध्योगिक विकास को बढ़ावा देना है इसके लिए उन्हें जमीन की जरूरत पड़ेगी ताकि वहां सेंटर्स खोले जा सके ऐसे में प्रशासन द्वारा उपयोगी जमीन को चिनहित किया जा रहा है जिसे लेकर तैयारियां चल रही है इसके अलावा लोगों की समस्याओं को सुनना उनकी तीसरी प्राथमिक्ता होगी इसके बाद समस्या का निराकरण कर रोजगार की दिशा में आगे बढ़ना आसान हो जाएगा सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसरा इस इवेंट में बहुत से लोगों के शामिल होने की संभावनाएं जताई जा रही है इसके अलावा कलेक्टर ने जानकारी देते हुए बताया कि बड़े-बड़े उद्योग पतियों को इमबेक में शामिल होने के लिए आमंतरन भेजा जा रहा है इसके अलावा इवेंट स्थल पर सुरक्षा के खड़े इंतजाम और व्यवस्थाएं की जा रही है ताकि 23 अक्टूबर कोई परेशानी या समस्या ना हो स्वयं कलेक्टर द्वारा लगातार निरीक्षन किया जा रहा है साथ ही संबंधित अधिकारियों को उचित दिशानिर देश भी दिये जा रही है